नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज का जो पाठ है हमारा वो बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ है। ये कक्षा सात का नागरिक शास्त्र की किताब का पाठ नंबर चार, लड़के और लड़कियों के रूप में बड़ा होना। तो बच्चों, जैसा आप जानते हो कि लड़का और लड़की होना एक महत्वपूर्ण बात है, ये हमारी अस्मिता की बात है। लड़का लड़की में हम देखते हैं कि जो भेदभाव है वो समाज में पहले से ही व्याप्त है। आप देखते हो जब किसी जन्मदिन की पार्टी में हम जाते हैं और जब हम बच्चों के लिए उपहार लेके जाते हैं और हम जब दुकानदार से कहते हैं कि एक गिफ्ट दिखाइए, जन्मदिन में जाना है, उपहार देना है, तो दुकानदार भी हमसे पूछता है कि लड़का का जन्मदिन है कि लड़की का जन्मदिन है। और अगर हम कहते हैं लड़के का जन्मदिन है तो दुकानदार क्या दिखाता है? बॉल, क्रिकेट का किट, इस तरह के खिलौने दिखाता है, कार, रिमोट वाली गेम या पिस्तौल। और अगर हम कहते हैं लड़की का बर्थडे है तो दुकानदार हमें क्या दिखाता है? कोई गुड़िया या कोई किचन सेट। तो ये सब क्या है? ये हमारे समाज में ही व्याप्त है, जो कि भेदभाव करता है लड़का और लड़की के बीच में। तो आज हम इस पाठ से यही बातें जानेंगे कि लड़का और लड़की के रूप में जब बड़े होते हैं तो समाज से हमें क्या चीज़ें मिलती हैं। अगर हम बात करें, आप सबको पता है, हम सोचते हैं कि लड़के जो हैं वो खाना नहीं बना सकते, पर आप जानते हैं संजीव कपूर और कुणाल कपूर जो बहुत बड़े मास्टर शेफ़ हैं, हमारे भारत के पूरे विश्व में प्रसिद्ध हैं, वो एक पुरुष हैं। और वहीं हम सोचते थे कि क्रिकेट जो है वो एक पुरुष प्रधान खेल है, पर अब आप देखते हो भारत में भी क्रिकेट महिला की टीम है। उसी तरह जो कुश्ती है वो हम सोचते थे ये पुरुषों का खेल है, पर हरियाणा की लड़कियों ने तो उसमें कमाल ही कर दिया। बबीता फोगाट और उसकी बहन गीता फोगाट कितनी ही प्रसिद्ध हैं इस खेल में। और रही बात मैरी कॉम की, उनको भी आप जानते हो। हम सोचते थे कि बॉक्सिंग जो खेल है वो एक लड़कों का खेल है, पर मैरी कॉम ने भी सिद्ध कर दिया वर्ल्ड चैंपियन बनकर कि ये गेम जो है लड़कों का नहीं है, इसे लड़कियां भी खेल सकती है। उसी तरह से हमारे समाज में बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे साथ इस तरह का भेदभाव करना हमें सिखाती हैं। बच्चों, आप देखते हो लोग पहले जो हैं इंजन ड्राइवर नहीं बनते थे, बस कंडक्टर नहीं बनते थे, क्योंकि सोचते थे कि लड़कियां कैसे करेंगे सब काम। पर अब धीरे-धीरे सोच लोगों की बदल गई है। अब लोग जो हैं लड़कियों को, अपनी लड़कियों को रेल इंजन का ड्राइवर बना रहे हैं, ट्रक ड्राइवर, बस ड्राइवर, सब लड़कियां बन रही हैं। तो बच्चों, आज हम इसी पाठ में यही सब पढ़ेंगे कि पुरुषों और स्त्रियों के बीच में कार्य को लेकर कैसे असमानता जो है समाज हमें प्रदान करता है। तो आओ बच्चों, आज का पाठ हम शुरू करें।
आओ बच्चों, मैं आपको समोआ द्वीप के बारे में जानकारी देती हूँ। 1920 के दशक में समोआ द्वीप में बच्चों का बड़ा होना किस तरह का था, आइए देखिए। समोआ द्वीप प्रशांत महासागर के दक्षिण में स्थित छोटे-छोटे द्वीपों के समूह का ही एक भाग है। सामोअन समाज पर किए गए अनुसंधान की रिपोर्ट के अनुसार 1920 के दशक में बच्चे स्कूल नहीं जाते थे। वे बड़े बच्चों और वयस्कों से बहुत सी बातें सीखते थे, जैसे छोटे बच्चों की देखभाल या घर का काम करना आदि। द्वीपों पर मछली पकड़ना महत्वपूर्ण कार्य था, इसीलिए किशोर बच्चे मछली पकड़ने के लिए दूर यात्राओं पर जाना सीखते थे। लेकिन ये बात वे बचपन में अलग-अलग समय पर सीखते थे। छोटे बच्चे जैसे ही चलना शुरू कर देते थे, उनकी माताएँ या बड़े लोग उनकी देखभाल करना बंद कर देते थे। ये जिम्मेदारी बड़े बच्चों पर आ जाती थी, जो प्रायः स्वयं भी पाँच वर्ष के आसपास की उम्र के होते थे। लड़के और लड़कियाँ दोनों अपने छोटे भाई बहन की देखभाल करते थे, लेकिन जब कोई लड़का लगभग नौ वर्ष का हो जाता था, वे बड़े लड़के के समूह में सम्मिलित हो जाता था और बाहर का काम सीखता था, जैसे मछली पकड़ना, नारियल का पेड़ लगाना। जबकि लड़कियाँ तेरह-चौदह साल की होने तक अपने छोटे बच्चों की, भाई बहनों की देखभाल और बड़े लोगों के छोटे-मोटे कार्य करती थी। लेकिन एक बार जब वे तेरह-चौदह साल की हो जाती थी, वे अधिक स्वतंत्र होती थी। लगभग चौदह वर्ष की उम्र के बाद वे भी मछली पकड़ने जाती थी, बगानों में काम करती थी और डलियाँ बुनना सीखती थी। खाना पकाने का काम अलग से बनाए गए रसोई घर में ही होता था, जहाँ लड़कों को ही अधिकांश काम करना होता था और लड़कियाँ उनकी मदद करती थी। तो बच्चों, ये जो उदाहरण था हमारा, ये था सामोआ द्वीप का। अब हम बात करते हैं अगले उदाहरण की, जो है हमारे भारत देश के मध्य प्रदेश राज्य का। आओ बच्चों, अब वहाँ का भी हम उदाहरण देखें। 1960 के दशक में मध्य प्रदेश में पुरुषों के रूप में बड़ा होना। कक्षा छः में आने के बाद लड़के और लड़कियाँ अलग-अलग स्कूल में जाते थे। लड़कियों के स्कूल लड़कों के स्कूल से बिल्कुल अलग ढंग से बनाए जाते थे। उनके स्कूल के बीच में एक आँगन होता था, जहाँ वे बाहरी दुनिया से बिल्कुल अलग रहकर स्कूल की सुरक्षा में खेलती थी। लड़कों के स्कूल में ऐसा कोई आँगन नहीं होता था, बल्कि उनके खेलने का मैदान बस एक बड़ा सा खुला स्थान था जो स्कूल से लगा हुआ होता था। हर शाम स्कूल के बाद लड़के सैकड़ों लड़कियों की भीड़ को संकरी गलियों से जाते हुए देखते थे।
सड़कों पर जाती हुई लड़कियाँ बड़ी गंभीर दिखती थी। ये बात लड़कों से अलग थी, जो सड़कों को उनके कामों के लिए उपयोग करते थे, जैसे खड़े खड़े खाली समय बिताने के लिए, दौड़ने और खेलने के लिए, साइकिल चलाने के करतब आजमाने के लिए। लड़कियों के लिए गली सीधे घर पहुँचने का ही माध्यम थी। लड़कियाँ हमेशा समूह में जाती थी। शायद उनके मन में ये डर रहता था कि कोई उन्हें छेड़ ना दे या उन पर हमला ना कर दे। ऊपर के दो उदाहरण को पढ़ने के बाद हमें लगता है कि बड़े होने में भी कई तरीके होते हैं। हम प्रायः सोचते हैं कि बच्चे एक से ही तरीके से बड़े होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हम अपने अनुभवों से ही सबसे ज़्यादा परिचित होते हैं। यदि हम अपने परिवार के बुज़ुर्गों से बात करेंगे तो पाएँगे कि उनका बचपन शायद हमारे बचपन से बहुत ही अलग था। हम ये भी अनुभव करते हैं कि समाज लड़के और लड़कियों में स्पष्ट अंतर करता है। ये बहुत कम आयु से ही शुरू हो जाता है। उदाहरण के लिए, उन्हें खेलने के लिए भिन्न खिलौने दिए जाते हैं। लड़कों को प्रायः खेलने के लिए कारें दी जाती हैं, लड़कियों को गुड़िया। दोनों ही खिलौने खेलने में बड़े आनंददायक हो सकते हैं। फिर लड़कियों को गुड़िया और लड़कों को कारें ही क्यों दी जाती हैं? खिलौने बच्चों को ये बताने का माध्यम बन जाते हैं कि जब वे बड़े होकर स्त्री और पुरुष बनेंगे तो उनका भविष्य अलग-अलग होगा। अगर हम विचार करें तो प्रायः अंतर प्रतिदिन की छोटी-छोटी बातों में बना कर रख सकते हैं। लड़कियों को कैसे कपड़े पहनने चाहिए, लड़के पार्क में कौन से खेल खेलें, लड़कियों को धीमी आवाज़ में बात करनी चाहिए, लड़कों को रोब से, ये सब बच्चों को बताने के तरीके हैं। जब वे बड़े होकर स्त्री और पुरुष बनेंगे तो उनकी भूमिकाएँ विशिष्ट होंगी। बाद के जीवन में इसका प्रभाव हमारे अध्ययन के विषय या व्यवसाय के चुनाव पर भी पड़ता है। आओ बच्चों, मैं आपको इन दो केस अध्ययन के बाद एक कहानी सुनाती हूँ। कहानी है मेरी माँ काम नहीं करती। तो बच्चों, ये कहानी शुरू होती है दो माँ बेटी की बातों से। इनके स्कूल का एक भ्रमण जा रहा था, तो बेटी चाहती है कि उसकी माँ भी उसके साथ जाए और छुट्टी लेकर ऑफिस से उनके साथ स्कूल के भ्रमण पर चले। बेटी अपनी माँ को कहती है कि हरमीत की माँ हमेशा हमारे साथ भ्रमण पर जाती है, इस बार आप भी चलो। तब सोनाली यानी उस बच्ची की माँ, वो कहती है,
जसप्रीत आंटी रोज़ सुबह पाँच बजे उठ जाती हैं।
घर के सारे काम करती है और तुम सोचती हो कि उनके पास कोई काम नहीं है और वो भ्रमण पे जाती तुम्हारे साथ। हाँ, पर वे कोई काम करती भी तो नहीं है। बच्ची का उत्तर सुनकर माँ को झटका लगा, ओह, क्या तुम वाकई ऐसा सोचती हो? चलो जसप्रीत के घर चलते हैं और उनसे खुद ही पूछ लेते हैं।
फिर वो सब मिलकर बैठे हैं इस पिक्चर में श्री सिंह के घर पर। यहाँ आप देख सकते हो पूरा परिवार बैठा है, सोनाली उनके घर आ गई है और हरशरण सोनाली सोचते हैं कि आपकी पत्नी कोई काम नहीं करती। तब उनका बेटा कहता है, हाँ जी आंटी, वाकई तो है, मेरी माँ तो घरेलू महिला है, वो कोई काम नहीं करती, वो कहीं नहीं जाती। तो जसप्रीत, यदि ऐसा है तो तुम आराम क्यों नहीं कर लेती? सोनाली की बातें सुनकर जसप्रीत को भी हड़ताल पर जाने की अच्छी सूझी। वाह, कितना मज़ा आएगा, कल हम पापा के साथ मिलकर काम संभालेंगे। बच्चों की बातें शुरू हो गई। अगली सुबह साढ़े सात बजे, हे भगवान, समय तो देखो, मेरा नाश्ता कहाँ है, बच्चे अभी तक तैयार क्यों नहीं हुए? तब तब हरमीत की माँ कहती है, मैं क्या जानूं, याद है ना, मैं तो हड़ताल पर हूँ, आज तो मंगला ने भी छुट्टी ले रखी है। ओहो, अब क्या होगा, बच्चों की बस भी आ गई है, अब तो मुझे कार से बच्चों को छोड़ना पड़ेगा, ये हरशरण जी ने कहा। जल्दी करो बच्चों, लेकिन बच्चों का लंच बॉक्स का क्या होगा? ये माँ ने कहा। हरशरण जी ने कहा, उसके बारे में अभी भूल जाओ। बच्चों ने अपने पिताजी को कार में बताया कि माँ ने हमें कुछ पैसे दे दिए हैं और हम उनसे कैंटीन में कुछ खा लेंगे। शाम होती है, शाम के छः बजते हैं। हरशरण जी अपने दफ्तर से आते हैं और कहते हैं कि कुछ चाय वाय हो जाए। तब उन्हें याद आता है कि आज तो उनकी पत्नी हड़ताल पर है, तो वो कहते हैं मैं खुद ही बना लेता हूँ। पूरा घर तो देखो, जैसे कि यहाँ कितना तूफान मचा हो। तब हरमीत की माँ कहती है, तुम क्या सोचते हो कि सुबह तुमने घर को जैसी हालत में छोड़ा था वे वैसी हालत में दिन भर रहेगा? हरमीत कमबख्त चाय की पत्तियाँ कहाँ रखी हुई हैं? ये बातें हरशरण जी के मुंह से निकलती हैं और हरमीत हंसती हैं। ही ही, क्या अभी भी वही सोचते हैं कि मैं काम नहीं करती हूँ? और अभी तो मैं उन्हें याद दिलाऊंगी कि चाचा चाची रात को खाने में आने वाले हैं। तो बच्चों, ये कहानी आपको कैसी लगी? मुझे लगता है इस कहानी को सुनकर आपको भी लगा होगा कि हरमीत की माँ कितना काम करती है। ये तो इनकी सोच थी कि हरमीत की माँ जो है वो एक घरेलू महिला है, तो क्या घरेलू महिलाओं के पास काम नहीं होता? पूरा दिन वो घर का काम करती हैं, बच्चों को संभालती हैं, घर के सारे काम को ख़त्म करने के बाद भी उनके काम ख़त्म रात के 12 बजे तक नहीं होते। तो बच्चों, अधिकांश समाज में, जिनमें हमारा समाज भी आता है, पुरुषों और स्त्रियों की भूमिका को और उनके काम के महत्व को समान नहीं समझा जाता। पुरुष और स्त्रियों की हैसियत एक जैसी नहीं होती। आओ देखें कि पुरुषों और स्त्रियों के द्वारा किए जाने वाले कामों में ये असमानता कैसे है।
अब बच्चों हम बात करते हैं घरेलू काम का मूल्य। घरेलू काम जो है, जो घर के काम होते हैं, हरमीत के परिवार को नहीं लगता था कि जसप्रीत घर का जो काम करती है वह वास्तव में काम है। उनके परिवार में ऐसी भावना का होना कोई नई बात नहीं है। सारी दुनिया के घर के काम की मुख्य जिम्मेदारी स्त्रियों की ही होती है, जैसे देखभाल करना, परिवार का ध्यान रखना, विशेषकर बच्चों, बुजुर्गों और बीमारों का। फिर भी घर के अंदर किए जाने वाले कार्य को महत्वपूर्ण नहीं समझा जाता। मान लिया जाता है कि वे तो स्त्रियों के स्वाभाविक कार्य है, इसीलिए उनके लिए पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है। समाज इन कार्यों को अधिक महत्व नहीं देता। तो बच्चों, आपने इस कहानी से जाना कि घरेलू कामों का मूल्य बहुत ही कम समझा जाता है, इसे कोई काम समझा ही नहीं जाता। अब हम बात करते हैं घर पर कार्य करने वालों का जीवन। यहाँ भी हम एक कहानी शुरू करेंगे। यहाँ पे मिलानी नाम की स्त्री की कहानी है। मिलानी जो है वो एक घर में नौकर का काम करती है। आओ बच्चों, अब उसकी कहानी हम सुनते हैं। दिल्ली में घरेलू काम करने वाली एक स्त्री मिलानी ने अपने अनुभवों के बारे में इस तरह से बताया। मेरी पहली नौकरी एक अमीर परिवार में लगी थी जो तीन मंजिले भवन में रहता था। मैम साहब अजीब महिला थी जो हर काम करवाने के लिए चिल्लाती रहती थी। मेरा काम रसोई का था, दूसरी दो लड़कियाँ सफाई का काम करती थी। हमारा दिन सुबह पाँच बजे शुरू होता। नाश्ते में हमें एक प्याला चाय और दो सूखी रोटियाँ मिलती थी। हमें तीसरी रोटी कभी नहीं मिली। शाम के समय जब मैं खाना पकाती थी, दोनों लड़कियाँ मुझसे एक और रोटी की मांग रखती थी। मैं चुपके से उन्हें रोटी दे देती थी, खुद भी एक रोटी ले लेती थी। हमें दिन भर काम करने के बाद बड़ी भूख लगती थी। हम घर में चप्पल नहीं पहन सकती थी। ठंड के मौसम में हमारे पैर सूज जाते थे। मैं मैम साहब से डरती थी, परंतु मुझे गुस्सा भी आता और अपमानित भी महसूस कराती थी। क्या हम दिन भर काम नहीं करते थे? क्या हम कुछ सम्मानजनक व्यवहार के योग्य नहीं थे? तो बच्चों, आपने देखा इस स्त्री का जो अनुभव था कि घर का काम करने वाली जो महिलाएँ होती हैं या नौकरानियाँ होती हैं, उनका सम्मान नहीं किया जाता। वास्तव में जिसे हम घरेलू काम कहते हैं उसमें अनेक कार्य आते हैं। इनमें भी शारीरिक श्रम लगता है। गाँव और शहरी क्षेत्र की महिलाएँ और लड़कियाँ दूर दूर से पानी लाती हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की स्त्रियाँ और लड़कियाँ जलाने के लिए लकड़ियों के गट्ठर सिर पर ढोने पड़ते हैं। कपड़े धोना, सफाई करना, झाड़ू लगाना, वज़न उठाना, उसमें झुकना, उठना, सामान को लेकर चलना, इन सभी में बहुत ही शारीरिक श्रम की आवश्यकता होती है। बहुत से काम जैसे खाना बनाना आदि में लंबा समय लगता है और गर्म चूल्हे के सामने खड़े रहना, ये सब काम जो हैं काफ़ी शारीरिक श्रम वाले काम हैं। स्त्रियाँ जो काम करती हैं वे भारी और थकाने वाले शारीरिक काम होते हैं, जबकि हम आमतौर पर सोचते हैं कि पुरुष ही ऐसे काम कर सकते हैं। घरेलू और देखभाल के काम का एक अन्य पहलू जिसे हम महत्व नहीं देते, वे है इन कामों में लगने वाला लंबा समय। वास्तव में यदि हम स्त्रियों के द्वारा किए जाने वाले घर के और बाहर के कामों को जोड़ें तो पता चलेगा कि कुल मिलाकर स्त्रियाँ पुरुषों से अधिक काम करती हैं। हम नीचे निम्न तालिका से इसे समझने का प्रयत्न करते हैं। निम्न तालिका में भारत के केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा किए गए विशेष अध्ययन के कुछ आंकड़े हैं। आओ इन्हें हम देखें। यहाँ आप दो राज्य देख सकते हैं, हरियाणा और तमिलनाडु। हरियाणा और तमिलनाडु में स्त्रियों का वेतन जो है वो काम के हिसाब से प्रति सप्ताह घंटे के हिसाब से दिया जाता था। तो हरियाणा की स्त्रियाँ 23 घंटे और तमिलनाडु की स्त्रियाँ 19 घंटे काम करती थी और जिस काम का उन्हें वेतन नहीं दिया जाता था, यानी घरेलू काम, उसके 30 घंटे काम करती थी और तमिलनाडु में 35 घंटे काम करती थी प्रति सप्ताह। अब हम पुरुषों के साथ इसकी तुलना करते हैं।
पुरुषों के वेतन सहित कार्य के घंटे अड़तीस हरियाणा में।
प्रति सप्ताह और 40 घंटे प्रति सप्ताह तमिलनाडु में। और पुरुषों के अवैतनिक घरेलू काम के घंटे हरियाणा में दो घंटे प्रति सप्ताह, तमिलनाडु में चार घंटे प्रति सप्ताह। तो आप देख सकते हो कि पुरुषों का जहाँ वेतन मिलता था वहाँ उनका कार्य जो सप्ताह होता था प्रति घंटा औरतों से ज़्यादा है, पर जहाँ वेतन नहीं मिलता घरेलू काम में वहाँ पुरुषों का प्रति सप्ताह बहुत ही कम है, जबकि वहीं स्त्रियों का प्रति सप्ताह घरेलू काम करने का जो अवैतनिक घंटे हैं वो बहुत ही ज़्यादा हैं। तो हम इससे विचार कर सकते हैं कि महिलाओं को अवैतनिक कामों के जो पैसे नहीं मिलते हैं उसमें महिलाएँ ज़्यादा टाइम लगाती हैं। वहीं पुरुष जब उनको किसी चीज़ काम का वेतन नहीं मिलता है वो सिर्फ उसमें दो और चार घंटे प्रति सप्ताह ही लगाते हैं। तो बच्चों आओ हम आगे बढ़ें। अब हम बात करते हैं महिलाओं का काम और समानता। जैसा कि हमने देखा है, महिलाओं के घरेलू और देखभाल के कामों को कम महत्व देना एक व्यक्ति या परिवार का मामला नहीं है। ये स्त्रियों और पुरुषों के बीच असमानता की एक बड़ी सामाजिक व्यवस्था का ही भाग है।
इसीलिए इसके समाधान हेतु जो कार्य किए जाने हैं वे केवल व्यक्तिगत या पारिवारिक स्तर पर नहीं, वरन शासकीय स्तर पर भी होने चाहिए। हम जानते हैं कि समानता हमारे संविधान का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। संविधान कहता है कि स्त्री या पुरुष होने के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, परंतु वास्तविकता में लिंग भेद किया जाता है। सरकार इसके कारणों को समझने के लिए इस स्थिति का सकारात्मक निदान ढूँढने के लिए वचनबद्ध है। उदाहरण के लिए सरकार जानती है कि बच्चों की देखभाल और घर के काम का बोझ महिलाओं और लड़कियों पर पड़ता है। स्वाभाविक रूप से इसका असर लड़कियों के स्कूल जाने पर भी पड़ता है। इससे ही निश्चित होता है कि क्या महिलाएँ घर के बाहर काम कर सकेंगी और यदि करेंगी तो किस प्रकार का काम या कार्यक्षेत्र चुनेंगी। पूरे देश के कई गांवों में शासन ने आंगनवाड़ियाँ और बालवाड़ियाँ खोली हैं। शासन ने एक कानून बनाया है जिसके तहत यदि किसी संस्था में महिला कर्मचारियों की संख्या 30 से अधिक है तो उसे वैधानिक रूप से बालवाड़ी क्रैश की सुविधा देनी होगी। बालवाड़ी की व्यवस्था होने से बहुत सी महिलाओं को घर से बाहर जाकर काम करने की सुविधा होगी। इससे बहुत सी लड़कियाँ का स्कूल जाना भी संभव हो सकेगा। बहुत सी स्त्रियाँ, जैसे कहानी में सोनाली की माँ और हरियाणा व तमिलनाडु की महिलाएँ जिनका सर्वेक्षण किया गया, घर के अंदर व बाहर दोनों जगह काम करती हैं। इससे प्रायः महिलाओं के काम के दोहरे बोझ के रूप में जाना जाता है। तो बच्चों, महिलाएँ जो हैं वो दोहरे बोझ में लदी हुई हैं। उन्हें घर के काम भी करने पड़ते हैं और घर के बाहर के काम भी करने पड़ते हैं। आओ बच्चों, इस चित्र को देखें। ये मध्य प्रदेश के एक गांव में आंगनवाड़ी केंद्र का चित्र है। आप यहाँ देख सकते हैं आंगनवाड़ी केंद्र में आंगनवाड़ी महिलाएं बच्चों को देख रेख कर रही हैं, उन्हें साथ में शिक्षा भी दे रही हैं और बड़ी बहनें अपने छोटे भाई बहनों को भी साथ में देख रही हैं और साथ में अपनी शिक्षा भी ले रही हैं। आओ बच्चों, मैं आपको दो और चित्र दिखाऊं। पहला चित्र, ये एक पोस्टर है। इसमें क्या कहने की कोशिश की जा रही है, आओ हम देखें। मैं हर कहीं मौजूद, मेरी अनदेखी और नहीं संभव, कौन सी वे तुम्हारी उपलब्धि जिसमें मेरा नहीं वे भाग, औरतों को चाहिए अपना अधिकार। ये जो आपको पोस्टर दिख रहा है बच्चों, ये महिला जागरण केंद्र पंचवटी नगर, राजेंद्र नगर, पटना में बना हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो महिलाएं जो हैं हर काम में आगे हैं, फिर भी महिलाओं को सम्मान नहीं दिया जाता। दूसरा पोस्टर बंगाल की महिलाओं के एक समूह ने बनाया था। इसके लिए भी आप ध्यान से देख सकते हैं कि एक महिला है जिसके एक हाथ में छोटा बच्चा और एक हाथ में पानी का घड़ा है और जो उसके साथ दूसरे कई हाथ हैं जिसमें वो कई चीज़ों को पकड़े हुए हैं। किसी में बाल्टी है, किसी में बाल्टी में कपड़े हैं, किसी में हाथ में कलम और कागज़ है, किसी में झाड़ू है, किसी में बर्तन है, किसी में ऊन है, किसी में दूध की बोतल है। तो आप देख सकते हो कि महिलाओं का जो काम है बहुत ही मुश्किल काम है, फिर भी उन्हें जो है सम्मान नहीं दिया जाता। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको इस पाठ से औरतों की भूमिका और उनके काम का महत्व का अंदाज़ा हो गया होगा। तो बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछती हूँ। ऐसे विशेष खिलौनों की सूची बनाइए जिनसे लड़के खेलते हैं और ऐसे विशेष खिलौनों की भी सूची बनाइए जिनसे केवल लड़कियाँ खेलती हैं। यदि दोनों सूचियों में कुछ अंतर है तो सोचिए और बताइए कि ऐसा क्यों है। सोचिए कि क्या इसका कुछ संबंध इस बात से है कि आगे चलकर वयस्क के रूप में बच्चों को क्या भूमिका निभानी होगी। और दूसरा मेरा आपसे जो प्रश्न है वो है कि आप सभी बच्चे एक पोस्टर बनाएंगे जिसमें महिलाओं के कार्य को और उसकी भूमिका को आप दर्शाएंगे। तो बच्चों, ये दो प्रश्न आप ज़रूर करिएगा।
तो बच्चों, आज का पाठ यहीं ख़त्म होता है। उसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा पाठ और हमारी बनाई हुई वीडियो अच्छी लगी होगी। तो बच्चों, जाने से पहले मैं आपको फिर से एक बार याद दिला दूं कि कोई भी काम लड़का या लड़की के रूप में अलग नहीं होता। समाज को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी और कोई भी काम कोई भी कर सकता है। धन्यवाद।